के स्टूडेंट है, सबको welcome करता हूं। तो आज का वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है। कल हम लोग चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग के ऊपर दो प्रश्न देखे थे। प्रश्न था कि ब्रेस्ट फीडिंग का बेनिफिट क्या है और एक प्रश्न जो है आपका वो भी बहुत ही शानदार था। तो दोस्तों जो यहाँ पे हम अब आज जो प्रश्न करने वाले हैं, यहाँ भी दो प्रश्न लिए हैं और ये दो प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक है Lumber Puncture के बारे में, Lumber Puncture के बारे में है और इसके बारे में हम लोग लिखेंगे डिटेल से, और एक क्वेश्चन भी आपको पूछा गया है शॉर्ट क्वेश्चन में। और उसके बाद एक क्वेश्चन जो है हम लोग देखेंगे Pleural Effusion के बारे में, Pleural Effusion के बारे में कि Pleural Effusion होता क्या है उसके बारे में देखेंगे। और एक Lumber Puncture के बारे में देख रहे हैं जो कि एम एस एन वन का है। क्या चीज़ का है? एम एस एन वन का। ध्यान दीजिएगा, Medical Surgical Nursing वन का है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। <clears throat> देखिए सबसे पहली बात है कि Lumber Puncture है क्या, जानते हैं Lumber Puncture के बारे में। देखिए Lumber Puncture एक प्रक्रिया है, जिस प्रकार से जो डायलिसिस था, जहाँ पे डायलिसिस भी क्या था, एक प्रोसेस ही था, जहाँ पे जो व्यक्ति को किडनी खराब हो जाता है तो वहाँ पे जो है उसको जो है क्या किया जाता है, हेमोडायलिसिस किया जाता है। जिसको पेरिटोनियल में प्रॉब्लम होता है उसको पेरिटोनियल डायलिसिस किया जाता है। तो वो भी क्या था, एक प्रोसेस ही था। तो उसी प्रकार से Lumber Puncture भी एक क्या है, प्रोसेस है, जिसमें स्पाइन के लंबर सब एरनॉइड स्पेस में एक में एक सुई प्रविष्ट कराकर cerebro spinal fluid S C S F निकाला जाता है। इसका उपयोग रोग के निदान हेतु व उपचारात्मक उद्देश्य हेतु किया जाता है। देखिए Lumber Puncture क्या होता है, Lumber Puncture एक प्रोसेस होता है जिसमें जो लंबर के जो स्पाइन के जो लंबर होता है उस लंबर के सब एर्कोनॉइड स्पेस में, लंबर के सब आर्केनॉइड, देखिए लंबर के सब आर्केनॉइड स्पेस में एक इंजेक्शन दिया, इंजेक्ट किया जाता है। इंजेक्शन एक सुई प्रविष्ट कराया जाता है और जब वो इंसर्ट करता है इंजेक्शन को तो क्यों करता है, ताकि उससे जो सी एस एफ है, सेरेब्रो स्पाइन फ्लूइड है, मतलब स्पाइन में जो फ्लूइड भरा है उस फ्लूइड को निकाला जाता है। क्यों निकाला जाता है कि उसका निदान टेस्ट करने के लिए, उपचारात्मक ट्रीटमेंट पर्पज से जो है ये फ्लूइड निकाला जाता है, स्पाइन से द्रव निकाला जाता है। और यही जो प्रोसेस होता है ये Lumber Puncture होता है। समझ रहे हैं Lumber Puncture के बारे में। अब कहीं भी आएगा Lumber Puncture तो समझ गए, मीन्स स्पाइन में से द्रव को निकालना ही लंबर Lumber Puncture होता है, जिसमें स्पाइन में स्पाइन में कहाँ पे, तो लंबर सर्व सब आर्केनॉइड स्पेस में इंजेक्शन दिया जाता है। इंजेक्शन प्रविष्ट करा के, इंजेक्ट करा के जो है उसमें से C S F cerebro spinal fluid निकाला जाता है। निकाला क्यों जाता है, ताकि उस फ्लूइड द्रव का जो है निदान के लिए और ट्रीटमेंट के लिए उपयोग में लाया जा सके, टेस्ट वगैरह के लिए। तो ये Lumber Puncture समझ गए। चलिए ये समझ गए। अब हम लोग यहाँ पे इसका निर्देश देखते हैं कि यह जो है इंडिकेशन, मतलब ये Lumber Puncture कहाँ कहाँ जो है क्या क्या निर्देश देता है। जब ए, Lumber Puncture जो होता है प्रोसेस, ये क्यों और कहाँ पे होगा, कहाँ पे निर्देश करेगा कि Lumber Puncture की आवश्यकता है। तो इंट्राक्रेनियल प्रेशर आईसीपी को कम करने हेतु, मतलब अगर इंट्राक्रेनियल प्रेशर में अगर अत्यधिक प्रेशर पड़ रहा है तो उस प्रेशर को कम करने के लिए जो है उसमें से द्रव निकाला जाता है। नेक्स्ट है रोग निदान हेतु, अब कोई डायग्नोसिस है, कोई डिजीज है, उसका डायग्नोसिस के लिए उसमें से द्रव निकाला जाता है इंजेक्शन के थ्रू। सीएसएफ जांच हेतु, अब जो सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड है सीएसएफ जो है इसके जांच हेतु निकाला जाता है। नेक्स्ट है स्पाइनल एनेस्थेसिया देने हेतु, स्पाइन, स्पाइन में जब एनेस्थेसिया दिया जाता है तो उस समय जो है ब्लड ये फ्लूइड, ये फ्लूइड निकाल कर और उसका टेस्ट किया जाता है, फिर जो है उसमें एनेस्थेसिया दिया जाता है। मेनिंजाइटिस की जांच हेतु और औषधियों को प्रवेश कराने हेतु जो है ये Lumber Puncture का जो है उपयोग किया जाता है। तो ये कब कब निर्देश करता है, समझ गए कि औषधि देने हेतु, औषधि प्रवेश कराने हेतु, मेनिंजाइटिस के जांच में सीएसएफ जो कि सेरेब्रो स्पाइनल जो फ्लूइड है उसको जांच करने के लिए निकाला जाता है। नेक्स्ट है कि स्पाइनल एनेस्थेसिया देने, मतलब स्पाइनल में एनेस्थेसिया देने के लिए जो है निकाला जाता है, रोग के डायग्नोसिस के लिए टेस्ट करने के लिए, और आईसीपी इंट्रा इंट्राक्रेनियल प्रेशर को कम करने के लिए जो है ये द्रव सीएसएफ को निकाला जाता है इंजेक्शन के थ्रू। और यही जो है इन सारे चीज़ों में इंजेक्शन देता है कि भाई कि सीएसएफ निकाला जाए इंजेक्शन के थ्रू। तो कब निकाला जाएगा? आईसीपी को कम करने के लिए, रोग के निदान हेतु, सीएसएफ के जांच करने के लिए, स्पाइनल एनेस्थेसिया देने हेतु, मेनिंजाइटिस की जांच हेतु और औषधियाँ प्रवेश कराने के लिए जो है इन सब कंडीशन में ये आपको इंडिकेट करता है, इंडिकेशन करेगा कि हाँ भाई Lumber Puncture की आवश्यकता है। समझ गए। चलिए नेक्स्ट हम लोग इसका जटिलता देखते हैं, कॉम्प्लिकेशन देखते हैं। कॉम्प्लिकेशन मीन्स जटिलता। अगर हम स्पाइनल में से फ्लूइड निकालते हैं तो वो फ्लूइड निकालने से क्या-क्या जो है जटिलता, क्या-क्या हानियाँ हो सकता है। तो देखिए सबसे पहले चीज़ें हम लोग जानते हैं कि जो मेरा स्पाइन, स्पाइन होता है पीछे होता है, ऊपर गर ब्रेन से लेके नीचे गर्दन तक जो है नीचे तक होता है स्पाइन, और इसी में जो है फ्लूइड भरा होता है। तो यही होता है स्पाइनल फ्लूइड। अब इसको जो है उसमें से हम इंजेक्शन के थ्रू उसमें से फ्लूइड जो निकालेंगे सेरेब्रम स्पाइनल फ्लूइड, तो ये उससे हो सकता है पीठ दर्द करने लगे, सिर दर्द होने लगे, घटा हुआ आईएसपी मतलब इंट्राओकुलर प्रेशर घट सकता है अत्यधिक, स्पाइनल तंत्रिका में चोट लग सकता है और इंट्राक्रेनियल संक्रमण हो सकता है। तो ये सब जो है जटिलता है कि अगर आई सी एस एफ निकाला जाएगा इंजेक्शन के थ्रू, मतलब Lumber Puncture से, तो जो है ये सब जटिलता होगा कि पीठ में दर्द होगा क्योंकि स्पाइनल पीछे ही होता है, सिर में दर्द होगा क्योंकि सिर से कनेक्टेड होता है, घटा हुआ I S P है क्योंकि इसमें जो इंट्राक्रेनियल प्रेशर होता है वो निकालने से अत्यधिक घट सकता है, स्पाइनल तंत्रिका में चोट मतलब स्पाइनल निकालते समय हो सकता है जो स्पाइनल नर्व है उसमें चोट लग जाए। और इंट्राक्रेनियल संक्रमण, मतलब अगर निकालते समय कुछ सावधानियां अगर नहीं बरता गया तो उसमें क्या होगा कि जो क्रेनियल है इंट्राक्रेनियल के अंदर संक्रमण हो सकता है। तो ये सब जो है क्या होता है, जटिलता होता है किसका, Lumber Puncture करते समय, तो याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, बढ़ा हुआ शारीरिक तापमान और शरीर अगर फ्लूइड शरीर से निकल जाएगा तो जो तापमान मेंटेन करके रखता है तापमान बढ़ जाएगा, तो ये सब जो है इसका जटिलता होता है, ठीक है। ये हो गया जटिलता। Lumber Puncture से पूर्व नर्सिंग देखभाल। अब न-, Lumber Puncture करने से पहले जो है इसका यह एक प्रक्रिया है, तो प्री Lumber Puncture केयर, तो लंबर केयर करने से, Lumber Puncture होने से पहले जो है क्या-क्या नर्सिंग देखभाल होना चाहिए, इसको जो है हम लोग देखते हैं। रोगी व परिजनों को प्रक्रिया के बारे में व प्रक्रिया के उद्देश्य के बारे में समझाना चाहिए। <clears throat> ये प्रोसेस शुरू होने से पहले जो है परिजनों को और रोगियों को इसके बारे में बताएं कि हाँ ऐसे ऐसे जो है प्रोसेस किया जाएगा आपके ऊपर। दूसरा चीज़ है रोगी व परिजनों से प्रक्रिया के लिए लिखित सहमति प्राप्त करनी चाहिए। क्यों करनी चाहिए? क्योंकि यह एक <clears throat> स्पाइनल का, आपका इसमें छेड़छाड़ होगा, स्पाइनल से हो सकता है स्पाइनल से छेड़छाड़ होते समय कुछ अनहोनी हो जाए, तो इसके लिए पहले से जो है लिखित जो है पत्र, सहमति पत्र ले लिया जाता है रोगी के परिजनों से, ठीक है। ये सब पहले किया जाता है। तीसरा है रोगी से पूर्व रोगी के जैविक चिन्हों को जांचना चाहिए। अब जो भी ये Lumber Puncture का जो प्रोसेस शुरू होगा तो उससे पहले जो है क्या किया जाएगा कि रोगी का जो वाइटल साइन है, वाइटल साइन जो है ये चेक किया जाएगा। वाइटल साइन हम लोग बता भी चुके हैं, इस पर शेयर भी किए हैं, चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो जैविक चिन्ह का टेस्ट होगा। नेक्स्ट है कि Lumber Puncture में उपयोग आने वाली सभी उपकरण व सामान तैयार होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि Lumber Puncture शुरू कर दिया गया और एक एक सामान इधर उधर से ढूंढ कर लाना पड़ रहा है, तो उससे दिक्कत होगा, टाइम वेस्ट होगा। तो इसके लिए Lumber Puncture में जितने भी उपकरण, जितने भी सामान उपयोगी है उसको तैयार करके पहले ही रख लिया जाता है। ये सब प्री ऑपरेटिव होगा at a Lumber Puncture time, ठीक है। पांचवा है नर्स को सीएसएफ नमूना एकत्रित करने के लिए लेबल लगा हुआ सीएसएफ कंटेनर तैयार रखना चाहिए। अब जो नर्स होती है उसको सीएसएफ नमूना कलेक्शन करके जो है रखनी चाहिए, लेबल लगा हुआ, ताकि सीएसएफ कंटेनर जो है जैसे ही निकाला जाए, उससे फ्लूइड निकाला जाए, स्पाइनल फ्लूइड जैसे ही निकाला जाए तो जो है उस कंटेनर में उस लेबल लगे हुए नमूना में उसको रखा जाए और फिर जो है उसे आगे परीक्षण के लिए भेजा जाए। तो ये सब जो है पहले तैयार करके रेडी करके रखा जाता है। तो ये हो गया pre, pre care at a Lumber Puncture, ठीक है।
अब है Lumber Puncture के बाद में नर्सिंग देखभाल, during and post lumbar puncture care, मतलब Lumber Puncture के दौरान और Lumber Puncture के बाद जो है नर्सिंग देखभाल कैसे करेंगे। प्रक्रिया के लिए रोगी को लेटरल, अ, रिकम्बेंट स्थिति प्रदान की जाती है। मतलब लेटरल मतलब, अ, क्या चीज़, लेटा हुआ स्थिति जो है इसको प्रदान करते हैं। पेशेंट को लेटरल रिकम्बेंट स्थिति पोजीशन दिया जाता है, तो ये होगा Lumber Puncture के दौरान, ठीक है। दूसरा है सिर के नीचे, कमर के नीचे व दोनों घुटने के बीच में तकिया का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि रोगी को आरामदायक स्थिति अनुभव हो। अब जब लेटरल रिकम्बेंट स्थिति देंगे Lumber Puncture करते के दौरान, तो जो सिर के नीचे जो है तकिया लगाएँगे, कमर के नीचे तकिया, दोनों घुटने के नीचे तकिया लगाएँगे ताकि जो है मरीज को आरामदायक स्थिति का अनुभव हो लेटरल रिकम्बेंट पोजीशन में। समझ रहे हैं ना, कहाँ कहाँ तकिया होगा, सर के नीचे, कमर के नीचे, दोनों घुटने के नीचे होगा, समझे। तो ये सब दौरान के हैं। तीसरा है प्रक्रिया के दौरान रोगी की स्थिति में बिल्कुल भी परिवर्तन नहीं होना चाहिए, अन्यथा सुई अपने स्थान से अलग हो सकती है। अब ये चीज़ें देख रेख बहुत ही सावधानी से करनी चाहिए कि पेशेंट जो है थोड़ा इधर से उधर ना हो। अगर थोड़ा इधर से उधर होगा तो जो इंजेक्शन स्पाइनल में जाना चाहिए वो इंजेक्शन कहीं और चला जाएगा। तो ये जो है एक नर्स को देखभाल करना चाहिए, समझ रहे हैं। चलिए ये हो गया। चौथा यहाँ पे देखिए <clears throat> कि प्रक्रिया के प्रक्रिया द्वारा सीएसपी मतलब सेरेब्रम स्पाइन, अ, फ्लूइड नमूने को, अ, ए, ए, तीन पात्र में एकत्रित करके प्रयोगशाला में जांच के लिए भेजना चाहिए। जो सीएसएफ है इसको नमूने को तीन पात्र में एकत्रित करना चाहिए। सेरेब्रम स्पाइनल जो फ्लूइड है इसको तीन, अ, बोतलों में रखना चाहिए और आगे लैब में भेजना चाहिए जांच के लिए, समझ गए। चलिए पांचवा है प्रक्रिया के उपरांत रोगी के जैविक चिन्हों को जांच व रोगी का चेतना स्तर भी जानना चाहिए। अब प्रक्रिया जब हो जाएगा उसके बाद जो है रोगी को क्या किया जाएगा, वाइटल साइन जांचा जाएगा और रोगी के जो कॉन्शियस स्तर है, लेवल है, उसको देखा जाएगा कि हाँ अब Lumber Puncture हो गया है तो पेशेंट फिट है या नहीं फिट है, तो इसी को जो है ये देखा जाता है, ठीक है। तो ये बात होगा Lumber Puncture के। अब है यहाँ पे रोगी को सुस्पाइन स्थिति में लिटाना चाहिए। जिस भी पेशेंट को Lumber Puncture हो गया है उसको सुस्पाइन स्थिति में लिटाना चाहिए और ले-, करते समय कौन चीज़, लेटरल रिकम्बेंट पोजीशन हो जाने के बाद सुस्पाइन स्थिति, समझ रहे हैं। चलिए उसके बाद है सातवां, रोगी को प्रक्रिया के आठ से बारह घंटे बाद ही उठने की सलाह देनी चाहिए। और जब भी स्पाइनल जो Lumber Puncture हो, स्पाइनल में इंजेक्शन किया जाए और उसमें से सीएसएफ निकाला जाए तो इसके आठ से बारह घंटे के बाद ही रोगी को जो है उठने का सलाह देनी चाहिए, नहीं तो सुस्पाइन स्थिति में ही लिटाना चाहिए तब तक, समझ रहे हैं ना। चलिए ये हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, pleural effusion क्या है, इसके कारण, लक्षण, जटिलता, निदान एवं उपचार लिखिए। देखिए pleural effusion के बारे में जब भी आपसे पूछेगा समझ जाइएगा कि फेफड़ों के जो फेफड़ों में एक प्रकार के क्या है, तरल पदार्थ का भरना, चाहे वो पीब हो, पानी हो, ये सब भर जाना ही pleural effusion कहलाता है। चलिए इसी चीज़ को जो है हम लोग देखते हैं, इसका डायग्नोसिस, सिम्टम्स सब चीज़ पूछेगा तो लिखना होगा। देखिए pleural effusion है। Pleural effusion का मतलब होता है कि फेफड़ों के दोनों परतों के मध्य उपस्थित गुहा में संक्रमित तरल पदार्थ का एकत्र होना प्लूरल इन्फेक्शन इफ्यूजन कहलाता है। Pleural effusion क्या है, तो जो हमारे शरीर में जो दो लंग्स है, जो दो फेफड़ा है, इसके दोनों जो है गुहा जो है कैविटी है, क्योंकि हमारा जो फेफड़ा है वो कैविटी में स्थित है, थोरेटिक कैविटी में, तो उस गुहा में जो है फेफड़े के गुहा में क्या होगा, इन्फेक्टेड क्या होगा, लिक्विड पदार्थ है उसमें क्या होगा, भर जाएगा, मतलब संक्रमित द्रव जो है उस फेफड़े में जमा होने लगेगा। अब वो द्रव हो सकता है पानी हो, हो सकता है वो द्रव पीव मवाद के रूप में हो, तो ये जो है भर जाना ही जो है क्या कहलाता है, pleural effusion कहलाता है। समझ गए ना कि pleural effusion जब होता है जब फेफड़ों के दोनों परतों के मध्य में जो है उपस्थित जो गुहा है, जो कैविटी है, मतलब दो जो फेफड़ा है ना, उस फेफड़ा के बीच में जो गुहा है, जो होल है, जो छिद्र है, उसमें जो है संक्रमित तरल पदार्थ है, लिक्विड पदार्थ है, मटेरियल भर जाता है, उसी को जो है हम लोग pleural effusion बोलते हैं। जैसे नहीं कहता है कि पीब, फेफड़े में पीब भर चुका है, फेफड़े में मवाद भर चुका है, फेफड़े में पानी भर चुका है, फेफड़ा बहुत गंदा हो चुका है तरल पदार्थ भरकर, तो यही जो होता है pleural effusion होता है। समझ रहे हैं ना। तो वो सब जो है कैविटी में जाके जमा होते रहता है, फेफड़ा में तो जमा होता नहीं है। कई फेफड़ा के जो कैविटी होता है, जहाँ पे थोड़ा जगह होता है, वहाँ पे जाके ये भरने लगता है तरल पदार्थ। समझ गए। इसका कारण क्या-क्या हो सकता है, चलिए कारण हम लोग देखते हैं। देखिए पेट में पानी भरना, अगर पेट में एक्सेसिव अगर पानी भर जाएगा तो वो पेट का पानी क्या होगा कि इधर उधर जो है होने लगेगा, तो जो है फेफड़े के कैविटी में चला जाएगा। तो ये होता है पेट में पानी भरने से। हार्ट फेलुअर, अगर हार्ट फेलुअर फेल हो जाएगा उस स्थिति में जो ब्लड हो वो अच्छा से क्या होगा, प्यूरिफाई नहीं होगा और उसमें जो है पानी की मात्रा और सारे चीज़ों का मात्रा बढ़ जाएगा। तो इससे भी जो है उसमें क्या होगा कि फेफड़े में जो है तरल पदार्थ का मात्रा बढ़ने लगेगा। कोई यकृत संबंधी प्रवाह हो, पर्दा हो, मतलब हिपेटिक डिजीज हो, मतलब ये लीवर संबंधित कोई डिजीज होगा, उसके कारण भी जो है फेफड़ा में पानी वगैरह तरल पदार्थ वगैरह जो है भरने लगेगा और जो है pleural effusion हो जाएगा। नेक्स्ट है निमोनिया। निमोनिया के कारण भी जो है आपके अंदर जो है वो pleural effusion हो सकता है। टीबी होगा तो टीबी तो पूरा लंग से लेकर पूरा श्वसन तंत्र को प्रभावित करता ही करता है, तो इसमें भी जो है क्या होगा, pleural effusion भर जाएगा। रक्त कैंसर, ब्लड कैंसर होगा तो इस ब्लड कैंसर से भी जो है आपका होगा कि pleural effusion में, प्लूरल कैविटी में जो है क्या होगा, वो भर जाएगा, फ्लूइड तरल पदार्थ है जो कि इन्फेक्शन वाला होगा, ये सब भर जाएगा। उसके बाद है सीने में चोट लगने से चेस्ट ट्रोमा होगा, सीने में चोट लगा होगा तो हो सकता है आपके फेफड़े में पानी जमा होने लगे, पानी भर जाए या रक्त इकट्ठा हो जाए।
एफाइमा, एम्पाइमा है तो एफाइमा जो है ये भी हो सकता है इसका कारण, जो आपका ये सब हो सकता है कारण कि जिसमें आपके फेफड़े में पानी तरल पदार्थ है जो संक्रमित हो वो भरने लगता हो, तो ये सब होता है। क्या क्या कारण होगा? पेट में पानी भर जाना, हार्ट फेलुअर हो जाएगा, यकृत संबंधी रोग होगा, निमोनिया होगा, टीबी होगा, रक्त कैंसर होगा, सीने में चोट लगना, एफाइमा होगा, तो ये सब जो है कारण होगा। तो ये सब के कारण से जो है प्लूरल में इफ्यूजन होगा। मीन्स जो फेफड़ा है उस दोनों फेफड़ों के मध्य में जो कैविटी है उसमें क्या होगा कि पानी या तरल पदार्थ जो इन्फेक्शन वाला होगा वो भरने लगेगा। तो ये हो गया आपका कारण। अब हम लोग लक्षण दिखाई देते हैं कि किस लक्षण देखेंगे कि किसी में अगर Pleural effusion किसी के फेफड़े फेफड़े में पानी वगैरह भरता है या पीव मवाद अगर भरता है तो जो है उसको क्या क्या लक्षण दिखाई देगा। तो सबसे पहला लक्षण होगा फेफड़ा में होगा, फेफड़ा में सांस लेने में दिक्कत होगा, सांस लेने में दिक्कत होगा तो घबराहट होगा, हो दर्द भी होगा, तो ये सब जो है होगा ही होगा। खून का जो कफ होता है उसमें खून आने लगेगा, तो ये सब जो चीज़ें होगा। जैसे देखिए सीने में दर्द होगा, सांस लेने में तकलीफ को डिस्पोनिया बोलते हैं, तो डिस्पोनिया होने लगेगा। सांस लेने में फेफड़ों में घबराहट होना, तो वही चीज़ें है कि जब श्वास लिया जाएगा तो फेफड़ा में क्या होगा, घबराहट होने लगेगा। एनीमिया हो जाएगा, खून का कमी हो जाएगा, क्योंकि पानी वगैरह पीव पीव मवाद वगैरह भर जाएगा तो जो है खून का कमी होगा ही होगा वहाँ पे। तो ये सब जो है लक्षण दिखाई देता है अगर आपके फेफड़ा में प्रॉब्लम होगा तो। नेक्स्ट है भूख नहीं लगेगा, बिल्कुल सही है। वजन घटने लगेगा, जब भूख नहीं लगेगा, खाना नहीं खाएंगे तो वजन घटेगा ही घटेगा, तो वजन घटने लगेगा। हो सकता है दर्द से बुखार हो, थकान महसूस होता हो, थोड़ा दूर चलने पर ही फेफड़ा काम नहीं करेगा तो क्या होगा, थक जाएंगे जल्दी, तो थकान होगा, कमजोरी भी महसूस हो सकता है। तो ये सब Pleural effusion में नॉर्मल चीज़ें हैं कि भूख न लगना, वजन घटना, सीने में दर्द, श्वास लेने में कठिनाइयाँ, घबराहट, तो ये सब जो है आपका लक्षण दिखाई देगा Pleural effusion में। तो ये है बुखार, थकान, कमजोरी, ये सब जो है आपका Pleural effusion में होता है। तो समझ गए चीज़ें को। तो चलिए ये हम लोग यहाँ पे कारण देख चुके हैं। देखिए यहाँ पे लक्षण है सीने में दर्द, सांस लेने में तकलीफ, सांस में फेफड़ों में घबराहट, खून में कमी, भूख न लगना, एनोरेक्सिया, वजन घटना, वेट लॉस, बुखार, थकान, कमजोरी, मीन्स समझ रहे हैं ना कि फीवर, फैटिव और वीकनेस, ये सब जो है होता है। अब देखिए यहाँ पे जो पिक्चर दिया गया है यही है Pleural effusion का। जैसे देखिए कि <clears throat> ए वाला, जैसे मैं बता रहा हूँ कि ए जैसे देखिए ये आपका फेफड़ा है, ए फेफड़ा, ए फेफड़ा है। अब ये जो फेफड़ा है तो देखिए यहाँ पे जैसे ये हमारा ए वाला फेफड़ा का, ए वाला फेफड़ा है, ठीक है, ए वाला आपका फेफड़ा है, ए फेफड़ा है ना, ए वाला। अब ये फेफड़ा है तो देख सकते हैं ये ऊपर से इसका क्या है, कवर है, ये कवर है ना, ये फेफड़ा का, ये फेफड़ा का कवर है।
उसके बाद ये भी आपका क्या है, कवर है, देख सकते हैं कवर का काम कर रहा है। इस नीचे वाले लाइन और ये ऊपर वाले लाइन के बीच में ही जो पदार्थ है भरता है, ये सब यही जो है कहलाता है pleural effusion. यहीं पे जो है द्रव वगैरह क्या होता है, भरने लगता है, फूल होने लगता है और यही द्रव जो है क्या करता है, pleural effusion कहलाता है। समझ गए? तो चलिए ये चीज़ समझ गए तो बिल्कुल देखिए यहाँ पे नाम भी दिया है कि ये ट्रेकिया है, ये आपका लंग है, उसके बाद ये जो है pleural effusion है, फ्लूइड बिटवीन प्लूरल स्पेस, मतलब जो प्लूरल स्पेस है यही तो प्लूरल स्पेस है ना, तो यही जो प्लूरल स्पेस है इस प्लूरल स्पेस के जो है बीच में क्या है, <clears throat> यही जो प्लूरल स्पेस के बीच में जो है pleural effusion है, मतलब तरल पदार्थ है भरा हुआ है। तो समझ गए इस चीज़ को। चलिए अब देखिए यहाँ पे डायफ्राम है, यही डायफ्राम का पेशी है जो कि इसको ऊपर की तरफ अथी प्रेस करता है। समझ गए। चलिए जैसे उल्टियाँ होना, तो ये वोमिटिंग होना, ये सब लक्षण दिखाई देता है pleural effusion वाले में। अब इसका निदान क्या क्या होगा, निदान डायग्नोसिस, तो चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए अब नॉर्मली फेफड़ा में प्रॉब्लम है, चेस्ट के आसपास प्रॉब्लम है, तो क्या क्या होगा, एक्सरे होगा ही होगा, सीटी स्कैन भी होगा, प्लूरल फ्लूइड टैपिंग होगा, मतलब जो प्लूरल में फ्लूइड भरा हुआ है उसका टैपिंग टेस्ट होगा। उसके बाद है कि एल डी एल परीक्षण होगा, L D, L D L परीक्षण होगा, प्रोटीन लेवल जांचा जाएगा। तो ये सब जो कॉमन चीज़ें हैं क्या होगा, चेस्ट एक्सरे और सीटी स्कैन ये तो कॉमन है। उसके बाद लक्षण का जांच किया जाएगा कि संक्रमण के कारण है कि किसके कारण है, ब्लड टेस्ट भी होगा। उसके बाद है एल डी एल परीक्षण होगा, प्रोटीन लेवल का जांच किया जाएगा और प्लूरल फ्लूइड टैपिंग ये टेस्ट होता है, pleural fluid, pleural fluid tapping ए वाला टेस्ट होता है। तो ये आपका निदान हो गया, डायग्नोसिस। तो इसको याद रखिएगा कि प्रोटीन लेवल, एलडीएल परीक्षण और प्लूरल फ्लूइड टैपिंग, ये तीन याद रखिएगा, दो तो याद ही रहेगा। तो ये चीज़ें हैं, ठीक है। चलिए अब हम इसका जटिलता देखते हैं कि इसका जटिलता क्या-क्या होगा। अगर किसी पेशेंट में pleural effusion होता है और धीरे-धीरे वो कैसा जटिल रूप ले लेगा, तो इस चीज़ को जो है चलिए हम लोग देखते हैं। तो ये जो है ये pleural effusion का अगर ट्रीटमेंट नहीं हुआ तो ये ट्यूबरक्लोसिस ले लेगा, मीन्स टीबी का रूप ले लेगा, टीबी हो जाएगा। फेफड़ों में संक्रमण, पल्मोनरी इन्फेक्शन हो जाएगा, मतलब आपका जो आपका जो फेफड़ा है उसमें क्या हो जाएगा, इन्फेक्शन हो जाएगा और फिर जो है प्रॉब्लम क्रिएट होने लगेगा, जॉन्डिस हो जाएगा, मृत्यु हो जाएगा। डेथ में जटिलता में एक मृत्यु जरूर लिख दीजिएगा। और तपेदिक ट्यूबरक्लोसिस, फेफड़ा में प्रॉब्लम है तो संक्रमण हो जाएगा फेफड़ा में, पीलिया में, ये सब हो सकता है। इसका जटिलता अगर आपको pleural effusion सही से नहीं अगर ट्रीटमेंट हो पा रहा है तो टीबी हो जाएगा, पुल जो पल्मोनरी इन्फेक्शन है, फेफड़ा में जो संक्रमण है वो हो जाएगा, जॉन्डिस हो जाएगी और आपका डेथ यहाँ पे हो सकता है। तो ये आपका जटिलता याद रखिएगा pleural effusion में फेफड़े के प्रॉब्लम है, समझ गए। चलिए अब हम इसको जो है उपचार देखते हैं कि इसका उपचार क्या क्या हो सकता है। पहला है प्लूरल फ्लूइड टैपिंग द्वारा एक्सेस फ्लूइड को हटाया जाता है। देखिए, अगर प्लूरल कैविटी में प्लूरल जो स्पेस है वहाँ पे अत्यधिक अगर तरल पदार्थ भर चुका है तो उस तरल पदार्थ को क्या करते हैं कि इस एक्सेस फ्लूइड को हटाया जाता है। जो अधिक फ्लूइड होता है उसको प्लूरल फ्लूइड टैपिंग के द्वारा क्या किया जाता है, जो ज़्यादा फ्लूइड है उसको हटाया जाता है। किसके थ्रू? ये प्लूरल फ्लूइड टैपिंग के द्वारा एक्सेस फ्लूइड को हटाया जाता है, जो अधिक तरल पदार्थ है उसको हटाया जाता है। ये चीज़ हो गया। नेक्स्ट है, यदि आवश्यक हो तो पिग टेल भी लगाई जा सकती है। अगर आवश्यकता हो तो जो है पिग टेल भी लगाया जाता है। Pleural effusion में आवश्यकता आवश्यकता के अनुसार पिग टेल भी लगाया जाता है। समझ गए। टीबी के उपचार हेतु डॉट्स उपचार किया जाता है। अगर प्लूरल जो इफ्यूजन है वो अगर टीबी के कारण है, टीबी भी है pleural effusion के दौरान, तो डॉट्स का उपचार किया जाएगा। उसके बाद है चौथा है कि हेमोथोरैक्स की स्थिति हो तो जो है फाइब्रोथोरैक्स के निर्माण से बचने हेतु फ्लूइड का ड्रेनेज किया जाता है। अब अगर हेमोथोरैक्स हो, अगर आपके अंदर हेमोथोरैक्स हो तो इस स्थिति में फाइब्रोथोरैक्स का निर्माण से बचने हेतु फ्लूइड का ड्रेनेज किया जाता है। मतलब अगर किसी पेशेंट में pleural effusion है और उसमें जो है हीमोथोरैक्स स्थिति अगर हो तो फाइबर थोरेक्स के निर्माण से जो है बचने के लिए फ्लूइड का ड्रेनेज किया जाता है। मतलब जो हीमोथोरैक्स की अगर किसी पेशेंट में स्थिति होता है तो उसमें फाइब्रोथोरैक्स के निर्माण से बचा जाता है ताकि फ्लूइड का ड्रेनेज बचने से हेतु फ्लूइड का ड्रेनिंग ड्रेनेज किया जाता है। किससे बचने के लिए? फाइब्रोथोरैक्स के निर्माण के बचने के लिए फ्लूइड का ड्रेनेज किया जाता है। किस स्थिति में? हेमोथोरैक्स स्थिति में। तो इसमें चार जो है आप लोग को उपचार करना होगा। उपचार पहला होगा क्या? तो फ्लूइड टैपिंग निकाला जाएगा, मतलब अत्यधिक जो तरल पदार्थ है वो प्लूरल फ्लूइड टैपिंग को से निकाला जाएगा एक्सेस फ्लूइड को। यदि आवश्यकता आवश्यक होगा तो पिग टेल भी लगाया जा सकता है pleural effusion में। टीबी के उपचार हेतु डॉट्स उपचार किया जाता है, मीन्स अगर टीबी हो चुका है तो उसे डॉट्स उपचार देते हैं। और हेमोथोरैक्स का अगर कंडीशन उत्पन्न हो रहा है तो फाइब्रोथोरैक्स से बचने के लिए फ्लूइड का ड्रेनेज किया जाता है। तो ये आपका यहाँ पे समाप्त होता है pleural effusion और Lumber puncture. तो बाद बाकी हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो को दो बार देखिए, एक बार देखिए, लेकिन समझिए। और साथ ही आपको जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में क्या होगा कि आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में जो है आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, लिंक मिल जाएगा। लिंक पर जाके या आप जो है R M nursing R M nursing R M nursing dot blog dot blog spot spot dot com पर जो है जाकर आप इसको देख सकते हैं लेटेस्ट या रिसेंट पोस्ट में या सेकेंड ईयर वाले ऑप्शन में जाकर जो भी सब्जेक्ट का है वो सब्जेक्ट वहाँ पे दिया है उस पर क्लिक करके आप पढ़ सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।